एक लॉयर के वाइफ का एक टीनेजर के साथ अफेर हो जाता है लॉयर कोई बात पता चली पर उसका भी अफेर चल रहा था मूवी में ट्वीस्ट आने के बाद आगे क्या होगा कि हम एक्स्प्लेशन में जानेंगे हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको लॉयर्स वाइफ येक कोरियन मूवी एक्स्प्लेशन करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अचल लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा बिना किसी देखे के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा में क्यारेक्टर यंग हमें दिखाया जाता है वो एक्चुल में एक लॉयर है एक जगा पर वो क्राइम सीन पर पहुँच गया इस क्राइम सीन पर बहुत सालों पहले मर्डर करकर उनकी बॉड़ी गार्ड दी थी यंग के क्लाइन के फादर की बॉड़ी भी इसमें थी क्लाइन इस सबसे बहुती डिस्टब हो गया और पुलीस से वा जगड़ा कर देता है इस जगड़े को सौल करते होए यंग इस गड़े में गिर जाता है इसके बाद उसकी वाइव जिसका नाम है यून यह हमसे इंटरडूस होती है यह बाइक राइड कर रही थी और उसके पीछे एक टीनेजर उसका पीछा कर रहा था अचानक से वो रस्ते से गिर जाती है यह टीनेजर ने नोटिस किया और वहाँ से चला गया आज उसकी मदर इनलाउस के बेटे का खैल रख रही थी जब उन्होंने मदर इनलाउस को घर पर छोड़ा तो उसका बेटा उससे पूछता है का ग्राइड मा को पता है कि मैं अड़ोप्टेड हूँ ग्राइड मा को आफकोस पता था यून गहती है तुम्हें कोई भी इंबारस होने की जरुवत नहीं है तुम मेरे बेटे हो और इस बात से प्राउड रहो इसके बाद रात में यंग यून के जगा पर किसी और लड़की के पास आया वो फिर घर पर आता है शौर वेगर लेता है घर पर हम देखते है कि उसके बेटे के साथ उसकी बॉर्णिंग बहुत अच्छी है आज राते दिनों साथ ही सोग है यंग यून से कहता है कल मेरे फादर मेंडल हॉस्पिटल से निकलने वाले प्लीज उन्हें पिक अप कर ले न यून ने कल अपने फादर इनलो को पिक अप किया फादर इनलो कहता है घर जाने से पहले क्यों न हम बेर ले फादर इनलो को बहुत सारे हेल प्रॉलम थे पर फिर भी यून उन्हें अलाव करती है इसके बाद यून को हम काम पर देखते है उसका एक स्टूडियो है जहाँ पर वो लड़कियों को डांसिंग सिखाती है मुवी के फस में हमने जि इस वज़े से सारे बच्चे मुझे चिडाते है यून ने उसे कहा है ये डिलेवरी के वक्त मदर को तकलीफ होती है उसी तरीके से जब उसका बेटा उसके लाइफ में आया था तो उसे बहुत खुश हुई थी उसका हार्ट अपने बेटे के लिए एक करता है उसे बहुत करती है वो कभी उसे अलग नहीं समझती है आज रात यून और यंग इंटिमेट हो गए यून ने आजकल नोटिस किया है कि वो सैटिस्वाइड नहीं हो पाती वो फिर हॉल में जाकर योगा कर रही थी जो टीनेजर उसका बीचा कर रहा था वह उसका नेबर भी है उसे रा प्राइक लिए ठेटर में आया जहाँ पर एडल मूवी चल रही थी ठेटर में वो अकेला होता इस वज़े से मूवी चल नहीं रही थी पर यून ने भी वही तिकेट पाई किया यंग का जिस लटकी के साथ अफेर चल रहा है उसका नाम है किम आज यंग फिर से किम के पास आया हुआ था किम उसे कहती है मुझे लगता है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ यंग कहता है तुम कंफर्म करने के लिए टेस्ट होगरा करवा लो जब वो यहाँ था तो कीम के दरवाजे पर कोई नौक करता है किम ने उस आदमें से कहा था कि मैं घर पर नहीं हूँ पर फिर जो उसके घर पर पहुच गया था यंग पूचता है कि यह है कौन पर किम इस बात को इगनोर करती है यून जी इस टीनेजर लड़के की पीछे थी इसका नाम है शिन शिन और यून ने मूवी देखी और इसके बाद यून उससे गहती है कि हम दोनों एक दूसरे को जानते ह तुम मेरे सामने ही रहते हो शिन ने फिर उसे लंज के लिए इन्वाइट किया और दोने एक जगा पर आते है इन्होंने बहुत सारी बात एक ही आज यंग को बता चला कि कीम एक्चौर में प्रेगनेंट है तो इस वज़े से ओर टेंशन में था इसके साथ साथ डॉक्टर में लेकर आया था उसका अबोशन करवा लेता है इसके बाद यंग यून अपनी मदर और फादर को लेकर डॉक्टर के पास आया डॉक्टर उसके फादर को समझाते है कि अगर आपने लाइफस्टाइल चेंज नहीं की तो आपके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है पर बहुत ज्यादा हसी आई पर फिर भी उसके मन में डाउट था तो जाकर वो यंग को देख कर आती है पर फॉर्चुनेटली यंग अपने ऑफिस में है रात में यून अपने फ्रेंड के साथ बात कर रही थी वो बता रही थी यह मुझे लगा था कि शादी के बाद में साथ रहोंगे उसे लगता है कि जब वो अनमैरिट थी तो उसके लाइफ में बहुत सारे एकसाइटमेंट थी इसके बाद यंग ने यून से कहा कि कौनफरेंस के लिए मैं दो तीन दिन बाहर जा रहा हूँ पर एक्चॉल में वो कीम के साथ हॉलिडे पर जा रहा था घर की इसाफ सफाई करते हो यून ने सब चीजे निकाली इसमें एक लाइट भी था वो पहले बहुत सारे माउंटन ट्रेकिंग क्या करती थी पर अब उसने डिसाइड किया क्यों शिन के साथ जाएगी ट्रेकिंग करते हो शिन यून से गयता है थोड़े मंस में मैं हमेशा के लि रहा था यंग कीम के साथ एंज्या कर रहा था पर अचानक से उसकी फादर की दवेद बहुत ही खराब हो गए उन्हों हस्पिटल में एडमिट किया जाता है वो जल्ली से घर पर वापस आ रहा था पर किम उसके साथ गाड़ी में ही इंटिमेट होने लगती है इसे के पैरल बाद वो अपने फादर के पास हॉस्पिटल में आया उसके फादर खुन की उल्टिया कर रहे थे इस सब बातों से डिस्टरब हो गया था यून उसके पास आकर उसे सहारा देती है सारी चीजों को उसने आज बहुत यह अच्छे से हैंडल किया था कुछी दिनों में यंग उसको और किसी और के साथ अफेर चल रहा है वो उसके साथ खुश है और उसे के साथ रहना चाहती है जब यंग और यून एक साथ अके लिए थे तो यंग उसे कहता है तुमने सब कुछ चीज़े बहुत अच्छे से हैंडल की वो जो बहुत अच्छा लगा वो उसके लिए बहुत थैंक्फूल था, वो यून से भार तो करता है, पर अपनी चीटिंग की आदत छोड़ नहीं पाता, इसके बाद नेक सिन में यून और शीन ये दोनों फेस से मुवी देखने के लिए आये हुए थे, यही बड़ी इंटिमेट हो जाते है, प्रिवियसली यंग ने जिस यून के स्टुडियो में दोनों अकेले थे, यून उसके साथ इंटिमेट होने वाली थी, तभी शीन के फादर ने इन दोनों को पकड़ लिया, शीन के फादर बहुत जाता गुसा थे, वो यून को कनफरंट कर रहे थे, तभी शीन ने जाकर अपना हाथ कास से टकरा दिया उससे खुनाने लग गया था, तो फादर उससे हस्पिटर लेकर जाते है, गर पर यून जब अपने बेटे के साथ थे, तो उसका बेटा कहता है, अगर तुम मुझे नहीं बताती कि मैं अडॉप्टेड हूँ, तभी सही होता, यून ने कहा कि तुमसे कुछ भी छुपाना गलत होता, और मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, अगले सीन में हम देखते हैं कि यंग की मदर अपने न्यू पार्टनर के साथ, इस कंट्री को छोड़ कर जा रही थी, उसे छोड़ने के लिए यंग की पूरी फैमिल एरिपोर्ट पर आते है, हसी कुशी उसे देते हैं, एक्चुल में उन्होंने शीन के पीछे एक प्राइवी डिरेक्ट्यू लगाया था, इस वज़े सुने पता चला था, सारा एविडन्स उन्होंने दिखाया, इस बात से यंग डिस्टब हो गया, और शीन के फादर को यहां से निकल जाने के लिए कहता है, वो र गाड़ी पर बिठा कर एक सुमसान बिल्डिंग पर लेकर आता है, यह डिलिवरी मैन बहुत ही डिस्टब है, यंग ने उस पर चार्जे स्प्रेस किया थे, इस वज़े से उसकी जॉब चली गई, डिलिवरी मैन को पता था कि यंग और केम गाड़ी में एक साथ क्या कर रह रही थे, यह उसकी अकेले की गलती नहीं थी, पर फिर भी उसे ही बनेश्मेंट मिल रही थी, डिलिवरी मैन को लगता है कि जॉब चले जाने के पाथ, उसकी पूरी लाइब बरबाद हो चुकी है, और यंग को ही दोशी मानता है, उसे का बदला लेने के लिए, उसने उसक करें दोनों बहुत रोते हैं, थोड़ा टाइम बीट कया, यह दोनों घर पर आते थे, और बहुत रोते थे, यंग को पता था कि यून उस पर चीट कर रही है, और इस बात से और भी जादा खुस्ता था, उसने फिर किम को यून के सामने ही कॉल लगा, यून ने सब सुन र कहती है, तुमने भी तो अफेर किया था, यह दोनों एक दूसरे को माफ नहीं कर सकते, इनमें बहुत बड़ी फाइट हुई, फाइट करते करते यंग की वज़े से यून के हाथ पर चोट आके, उसे हस्पिटर लेकर आता है, यून को उसने घर चोड़ दिया, और किम से मि बहुत बुरा लगा, उसे ब्रेक अप कर लेता है, यून को भी किसी की जरुवत थी, वो शेन को बुलाती है, और यून इंटिमेट हो जाते है, घर आने के बाद हम उसे आइसक्रीम खाता देख सकते हैं, और डारेक्ली नेक सीनमे में दिखाया कया है, कि हो हस्पिटल में थी, वो प्रेगनन्ट है, वो कभी भी मदर बन नहीं सकती थी, इसी वज़े से अपने बेटे को उन्होंने अडॉप्ट किया था, वो प्रेगनन्ट है या एक तरीक का मिरेकल था, अब बहुत दिन बीच चुके थे, यंग और यून ये दोनों अलग-अलग रह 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 थे, यंग को जब पता चला कि यून ट्रेगनन्ट है, तो उसके पास हो आता है, कहता है, प्लीज फिर से मेरे पास आजाओ, यून उसे मना करती है, कहती है, ये चाइल्ड तुम्हारा नहीं है, यंग ने कहा कि जब हमने अडॉप्शन किया था, तो मैं उसे अपना ही पता था, और अब भी नहीं पड़ेगा, वो फिर से बुछता है, कि प्लीज मेरे पास वापपस आजाओ, यून इस बार भी उसे मना कर देती है, पहले अफेर तो यंग नहीं किया था, उसे इन और करता था, ताइम नहीं देता था, उसकी नीर्स को कम्प्रीट नहीं करता था, तो इसी वज़े से यून ने उस पर चीट किया, यहीं चीज वो फिर से रिपीट नहीं करना चाहती, वो अपनी लाइफ से खुश थी, अपनी बेबी के लिए एक्साइटेर थी, तो मौन करकर लाइफ को इंब्रेज करना सीख लेती है, इसी तरीके से ये मूवी तम तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया